And welcome to let's crack it. मेरा नाम है अभिषेक। हमारी जो कंटिन्यू चल रही थी सीरीज़ uttarakhand की, तो उसमें हम national parks इन uttarakhand देख रहे थे। उसमें फर्स्ट हम देख रहे थे jim corbett national park, उसका फर्स्ट पार्ट आ चुका है और ये सेकंड पार्ट रिकॉर्ड हो रहा है। तो अभी तक हम ये देख चुके थे कि किस तरीके से कहाँ कहाँ पे jim corbett national park फैला हुआ है और किस तरीके से वो बना, उसकी थोड़ी सी हिस्ट्री हमने देख ली थी। और उसके, उसको पढ़ते वक्त एक टॉपिक आया था बीच में तिराई आर्क लैंडस्केप प्रोग्राम का, वो और देख लेते हैं हम कि वो चीज़ क्या है। तो जो तराई, जो तराई क्षेत्र है, तराई रीजन है, उसके ऊपर एक, एक वो एक आर्क है। अगर आप इंडिया का मैप देखेंगे तो उसमें आपको पता चलेगा कि तराई रीजन जो है पूरा एक आर्क की शेप में है। तो ये एक 810 किलोमीटर का स्ट्रेच है between the river Yamuna in the west and the river Bagmati in the east, जिसमें शिवालिक हिल्स आते हैं, भाबर एरिया आता है और तराई का फ्लड प्लेन आता है। तो ये कहाँ कहाँ पे फैला हुआ है? ये जो है Indian states of uttarakhand, UP, Bihar और जो नेपाल का लो लाइंग हिल्स का हिस्सा है वहाँ पे ये फैला हुआ है। The landscape boasts of some of India's most well known tiger reserves. इस लैंडस्केप में कई सारे टाइगर रिजर्व्स हैं, प्रोटेक्टेड एरियाज हैं, जैसे कि कॉर्बेट tiger reserve है uttarakhand में, राजाजी national park ये भी uttarakhand में ही है। अगली जो अगला हम, अ, कंटिन्यू करेंगे, कवर करेंगे, वो राजाजी national park ही होगा। Next is Dudhwa tiger reserve, ये आपको यूपी में मिलेगा। Then Valmiki tiger reserve, ये आपको बिहार में मिलेगा। एंड नेपाल, नेपाल का क्या है, Bardiya wildlife Sanctuary, Chitwan national park और शुक्ला फांता wildlife Sanctuary. तो ये सब जो है ये इसी जो तराई रीजन है, जो आर्क के रो-, अ, शेप में बना हुआ है तराई रीजन, वहाँ पर ये सारे national parks और tiger reserve या wildlife सेंचुरीज आपको देखने के लिए मिलेंगी। In total the landscape has 13 protected areas, 13 areas हैं इसी तरीके से प्रोटेक्टेड, जिसमें से 9 भारत में है और 4 नेपाल में है। जो टोटल एरिया कवर करते हैं 49,500 किलोमीटर स्क्वायर का, जिसमें से 30,000 किलोमीटर स्क्वायर तो भारत का ही हिस्सा है। इन फॉरेस्ट में यानी कि these forest are home to 3 flagship species, जो फ्लैगशिप स्पीसीज हैं जैसे कि बंगाल टाइगर यानी कि पैंथेरा टिग्रिस, वन हॉर्न राइनो यानी कि राइनोसेरस यूनिकॉर्निस, यूनिकॉर्निस मतलब यूनिकॉर्न यानी कि एक ही जिनका सींग है, एंड द एशियन एलिफेंट यानी कि एलिफस मैक्सिमस। तो इन तीनों फ्लैगशिप स्पीसीज को बचाने के लिए ये तीन, अ, मेन तीन फ्लैगशिप स्पीसीज हैं जिनके लिए ये प्रोटेक्टेड एरियाज यहाँ पे बनाए गए हैं। Apart from these there are several other species of cats, जैसे कि रस्टी स्पॉटेड कैट है यहाँ पे, फिशिंग कैट आपको मिलेगी, जंगल कैट मिलेगी, लेपर्ड, लेपर्ड कैट, एंटीलोप्स मिलेंगे, डियर मिलेंगे और डियर भी मिलेंगे जैसे कौन कौन से, जैसे फोर हॉर्न एंटीलोप है, सांबर, चीतल, हुक डियर, बार्किंग डियर, काफ़ी सारी, अ, फौना यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। और जो वाइल्ड लाइफ इंक्लूड होती है यहाँ पे कौन कौन सी होगी, स्लोथ, वाइल्ड, अ, और Himalayan black bear, yellow throated marten, Indian pangolin, Himalayan goral, Gangetic dolphin, घड़ियाल, क्रोकोडाइल। आप यहाँ पे थोड़ा सा ये भी देख सकते हैं कि ये जो सब एनिमल स्पीशीज़ हैं इनका आई यू सी एन स्टेटस क्या है, वो इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि जैसे इंडियन पेंगोलिन जो है वो एंडेंजर्ड है या वल्नरेबल है या क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हैं क्योंकि पेंगोलिन काफ़ी न्यूज़ में रहता है और अब बीच भी, अभी भी बीच में पहले भी ये न्यूज़ में रहा है।
तो these corridors are used by wildlife, specially large mammals, to move from one forest to another in an attempt to find new territory, mate and prey. तो ये जो तराई आर्क लैंडस्केप प्रोग्राम है, इसका काम ये है, ये इसलिए बनाया गया था कि जितने भी, यानी कि जो हमने पढ़े कि थर्टीन, अ, रिजर्व्ड एरियाज़ हैं, प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं, उन सभी को कॉरिडोर्स के थ्रू ये कनेक्ट करता है। और ये जो नेचुरल कॉरिडोर्स हैं, इन्हीं को वाइल्ड लाइफ यानी कि जो जानवर वगैरह है वो यूज़ करते हैं क्या करने के लिए, ट्रेसपास करने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह मूव करने के लिए। और उनके अलग-अलग पर्पसेज होते हैं, नई टेरिटरी फाइंड करना है, उनको मेट करना है या अपने शिकार के लिए, प्रे के लिए। जो वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड है इंडिया का, जो इंडिया ऑफिस है उसका, यानी कि वो वर्क कर रहा है टी ए एल पे, यानी कि तराई आर्क लैंडस्केप प्रोग्राम पे since 2000 with the aim of ensuring habitat integrity, कि हैबिटेट की इंटीग्रिटी बनी रहे, यानी कि वो जो एक लगातार चल रहे हैं इंटीग्रिटी है, यानी कि कहीं पर में टूट फूट ना हो, क-, कटाव ना है, बीच में सड़क ना बने, ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। हैबिटेट इंटीग्रिटी रहे, कनेक्टिविटी रहे across the landscape for key wildlife populations while providing alternate livelihood options for local communities. जो वहाँ पे, अ, लोकल कम्युनिटी है, फॉर एग्जांपल अगर कोई फॉरेस्ट पे डिपेंड है तो उसको हम मना करेंगे कि आप फॉरेस्ट में नहीं जाएँगे, तो अब उनके लिए ऑल्टरनेटिव कोई एक्टिविटी भी इनको ढूंढनी होगी within an enabling policy and institutional environment. तो ज्योग्राफी देख लेते हैं हम। तो park की ये कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं कि park is located between 2925 and 2939 north latitude and between 7844 and 7907 east longitude. फिर जो एल्टीट्यूड है इस रीजन का 360 टू, अ, 1040 मीटर्स है। कई सारी यहाँ पे रवाइंस हैं, रिजेज हैं, छोटी-छोटी नदियाँ यानी कि स्ट्रीम्स बह रही हैं, कुछ प्लेट्यूज भी हैं यहाँ पे जिनके अलग-अलग, अ, स्लोप्स होते हैं, अलग-अलग इनकी हाइट होती है। फिर park के अंदर जो है पाटली डून वैली है, जो किसने बनाई है, रामगंगा रिवर ने बनाई है। तो इंपॉर्टेंट ये है कि पाटली डून वैली किसने बनाई है, रामगंगा रिवर से, जो कि मेन रिवर है जिम कॉर्बेट को जो पास भी करती है। It protect parts of the upper Gangetic plains, moist deciduous forest है यहाँ पे, हिमालयन सब ट्रॉपिकल पाइन फॉरेस्ट का इको रीजन भी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है, और ह्यूमिड सब ट्रॉपिकल और हाईलैंड क्लाइमेट यहाँ पे रहता है। जो प्रेजेंट एरिया है रिजर्व का वो 1318.54 स्क्वायर किलोमीटर्स है, जिसमें 520 स्क्वायर किलोमीटर तो कोर एरिया है, बाकी सारा 797.72 के आसपास जो है वो बफर एरिया है। जो कोर एरिया है वो jim corbett national park बनाता है, जबकि जो बफर एरिया है वो रिजर्व फॉरेस्ट रखता है, as well as the Son Nadi wildlife Sanctuary, और साथ ही साथ यहाँ पे जो सोन नदी wildlife Sanctuary है वो भी यहाँ पे है। जो रिजर्व है located partly along a valley between the lesser Himalaya in the north. तो यहाँ पे देखो, जैसे अगर आपको पता हो कि हिमालयाज़ की तीन रेंज है, ग्रेटर हिमालयाज़, लेसर हिमालयाज़ और शिवालिक्स। तो जो जिम कॉर्बेट है वो लेसर हिमालयाज़ और शिवालिक्स के बीच में है।
अपर टेरिटरी रॉक्स जो हैं, अपर जो अपर टर्जरी रॉक्स जो है are exposed towards the base of the Shivalik range and hard sandstone units from broad ridges. तो कैरेक्टरिस्टिक लॉन्गिट्यूडनल वैलीज हैं यहाँ पे, जो जोग्राफिकली जिनको हम दून्स या चाहे वो D double O N S हो चाहे डी यू एन एस हो, ये अलग अलग स्पेलिंग्स हो सकती हैं। तो लॉन्गिट्यूडनल वैलीज हैं, उनको दून्स भी कहा जाता है, तो वो यहाँ पे फॉर्म होती हैं, जैसे कि देहरादून, पाटली दून, हर की दून, ये सब ये वैलीज हैं जो यहाँ पे जो दून वैलीज हैं जो फॉर्म होती हैं। तो आप बता सकते हैं कि ईस्ट की तरफ जब हम जाते हैं, सिक्किम और अरुणाचल की तरफ जाते हैं, तब ये लॉन्गिट्यूडनल वैलीज को क्या कहा जाता है। जैसे यहाँ पे दून्स कहा जाता है, उधर वहाँ पे क्या कहा जाता है। The Corbett adopted Uttarakhand Chhoti Haldwani village in 1915। ये जो कॉर्बेट है, यानी कि जिम, jim corbett की बात कर रहे हैं, जो वो पर्सन थे एडवर्ड जेम्स कॉर्बेट, उन्होंने uttarakhand में छोटी हल्द्वानी है, हल्द्वानी के पास एक सिटी है छोटी हल्द्वानी, या एक गांव की तरह से आप मान सकते हो कि विलेज है या टाउन है। 1915 में उन्होंने इसको अडॉप्ट किया था और छोटी हल्द्वानी में ही इन्होंने रहना शुरू कर दिया था। अभी कुछ और इन्फॉर्मेशन भी है इसके बारे में, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने भी अभी एक अपीयरेंस दिया था एक एपिसोड में, जो डिस्कवरी चैनल पे भी आया था, पॉपुलर शो आता है मैन वर्सेस वाइल्ड का। तो ये भी शॉर्ट जो है, ये प्रोग्राम जो है, ये jim corbett national park में ही शूट किया गया था। यहाँ पे, अ, प्राइम मिनिस्टर के साथ बेयर ग्रिल्स थे जो इस प्रोग्राम को काफ़ी सालों से होस्ट करते आ रहे हैं। Now there is a veena species of South East Asian tiger named after him, Panthera tigris corbetti. तो एक साउथ ईस्ट एशियन टाइगर है, उसका नाम ही कॉर्बेट के नाम पे पड़ा है, Panthera tigris corbetti. Tiger hunting जो थी भारत में, इसको 1971 में बैन किया गया। फिर रामगंगा रिवर एक फैबुलसली लार्ज, अ, उस रामगंगा रिवर में एक बहुत बड़ी मछली भी मिलती है जिसका नाम है गोल्डन महासीर, है ना। ये बहुत बड़ी फिश है और इसको टाइगर ऑफ फिश या टाइगर फिश भी कहा जाता है, एक तरीके से आप मान सकते हैं, नदी में मिलने वाली टाइगर फिश यानी गोल्डन महसीर। एक ऑथर थे प्रसेनजीत दास गुप्ता, उनकी एक किताब है ट्रैकिंग जिम, तो इन्होंने एक्सप्लोर किया है कॉर्बेट की लाइफ को और लैंडस्केप को। तो ये पूछा जा सकता है आपसे कि ट्रैकिंग जिम जो है वो किन्होंने लिखी है, वो प्रसेनजीत दास गुप्ता ने लिखी है, तो ये पता होना चाहिए आपको। वन घाट एक बफर जोन है कॉर्बेट park का, तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि वन घाट क्या है। अभी ये बीच में न्यूज़ आ रही थी कि uttarakhand में राइनोज को रीइंट्रोड्यूस करवाएंगे, यानी राइनोज जो है वो यहाँ पे नहीं है। सबसे ज़्यादा जो राइनोज है वो काजीरंगा national park में मिलेंगे आपको, असम के। तो अब ये कहा जा रहा था कि राइनोज को uttarakhand में रीइंट्रोड्यूस करेंगे। तो uttarakhand state wildlife board जो है उसने क्लियर किया एक proposal by the wildlife institute of India कि राइनोसोरस को कॉर्बेट, अ, कॉर्बेट tiger reserve में इंट्रोड्यूस करवाते हैं। तो around 10 rhinos will be brought in C T R in the first phase and 10 more would be added subsequently, यानी कि 20 ऐड करने का प्रपोजल है, पहले 10 लाएंगे, उसके कुछ टाइम बाद फिर और 10 लेके आएंगे। A proposal will be sent to the centre for transporting rhinos from either Assam और वेस्ट बंगाल और बोथ, क्योंकि मेजरली जो आपको, अ, राइनोज मिलेंगे या तो वो पोबितारा wildlife Sanctuary में मिलेंगे जो कि वेस्ट बंगाल में है, या काजीरंगा national park में मिलेंगे जो कि असम में है। तो यहाँ से ही कोई ना कोई जो राइनोज हैं उन्हीं को सी टी आर में लेके आया जाएगा। तो रीजंस क्या हैं कि भाई ट्रांसलोकेट क्यों कर रहे हैं? This has been done to boost tourism, एक तो टूरिज्म के लिए क्योंकि लोग अभी तक सिर्फ टाइगर को देखने जाते हैं, फिर राइनोज को भी देखने जाएंगे। And revive the habitats of species that survive on low height grass. तो यहाँ पे क्योंकि जो ग्रास है वो लो हाइट की हो रही है, तो जिससे कि उस पर स्पीशीज़, ऐसी स्पीशीज़ ले आए हम जो उस पर सर्वाइव कर पाए। Rhinos reduce the size of elephant grass by eating it, which would encourage species thriving on lower height grass. कुछ कुछ जगहों पे ऐसा होता है कि एलिफेंट ग्रास होती है। एलिफेंट ग्रास का मतलब ये है कि वो ग्रास की हाइट बहुत ज़्यादा ऊंची हो जाती है, जैसे जैसे एलिफेंट की हाइट बहुत ज़्यादा ऊंची होती है, इसी तरीके से एलिफेंट ग्रास की हाइट भी बहुत ज़्यादा ऊंची होती है। तो राइनोज क्या काम करते हैं, क्योंकि वो हर्बीवोर्स होते हैं तो वे इन सभी घास को खा लेंगे। इससे क्या होगा कि वहाँ पे जो एरिया है वो काफ़ी खुला हुआ दिखेगा और जो एनिमल स्पीशीज़ शॉर्ट या स्टंटेड ग्रास लैंड्स में रहना पसंद करती है वो भी जिम कॉर्बेट में अपना घर बना सकती है, जैसे कि hog deer, chital, sambar, swamp deer, इनको यहाँ पे रहने में फिर कोई दिक्कत नहीं आएगी। जो जोग्राफिकल टेरेन है, इन्वायरमेंटल कंडीशंस है कॉर्बेट tiger reserve की, ये राइनोज के लिए बिल्कुल सूटेबल है। वैली हैबिटेट्स जैसे कि bounded on either side by the lower Himalayas, चाहे वो नॉर्थ में हो, शिवालिक हिल्स यहाँ पे साउथ में है, रामगंगा रिजर्वायर ईस्ट में है। ये सब आइडियल साइट्स हैं जहाँ पे कि राइनोज यहाँ पे बड़े आसानी से रह सकते हैं। They would act as natural barriers to rhino movement and will minimise man animal conflict. तो देखो ऊपर तो हिमालयाज हो गए, साउथ में शिवालिक हिल्स हो गए और ईस्ट में बहती हुई रामगंगा रिवर है और रिजर्वायर है वहाँ पे। तो इससे क्या होगा कि जो राइनो का मूवमेंट है वो नेचुरल, ये नेचुरल बैरियर्स हैं जहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होगी और जो राइनो है वो ईजिली यहाँ पे मूव करेगा और मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट जो है वो यहाँ पे कम से कम होगा या उसकी उम्मीद रखी जा सकती है। Rhino range once continuous across the flood plains of the Indus, Ganges and the Brahmaputra. पहले जो राइनो की रेंज थी पहले तो कॉन्टीन्यूअस थी, जो सारे के सारा फ्लड प्लेन है, चाहे वो इंडस रिवर का हो, चाहे गंगा का हो, चाहे ब्रह्मपुत्रा का हो, लेकिन अब ये ऐसा नहीं रहा। अब ये कुछ स्मॉल पॉकेट्स में रहकर रह गया है, जैसे कि इंडिया में, नेपाल में, as a result of anthropogenic pressures and poaching. Anthropogenic का मतलब होता है ह्यूमन रिलेटेड, जो इंसान ने इन्वायरमेंट के साथ छेड़खानी की है उसके वजह से जो भी प्रेशर्स पड़े और पोचिंग के वजह से, ये डब्ल्यू डब्ल्यू आई का कहना है, यानी कि wild life institute of India जो है उनका कहना है ये कि इंसानों यानी कि एंथ्रोपोजेनिक प्रेशर्स के वजह से अब जो एनिमल्स की ट्रेसपासिंग होती है वो बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्ट हो गई है, क्योंकि हमने national parks के अंदर से या जो रिजर्व फॉरेस्ट्स हैं उनके अंदर से सड़कें निकाल दी हैं, तो एनिमल्स का जो मूवमेंट है वो कहीं ना कहीं रुक गया है, उससे बाधित हो गया है।
Reintroduction into uh, habitats in the historic range would create safety net populations for the species and also restore their ecological role in these faunally degraded habitats. Rhinos are poached because their horns are considered an aphrodisiac. यानी कि राइनोज को पोच किया जाता है क्योंकि उनका जो हॉर्न है उससे माना जाता है कि वो बहुत ज़्यादा हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है, उसकी दवाइयाँ बनती हैं, उसका ब्लैक मार्केटिंग होती है। चाइना में उसका बहुत ज़्यादा बड़ा मार्केट है, चाहे वो पेंगोलिन्स के स्केल्स हों और चाहे वो राइनो का हॉर्न हो। तो ये मतलब एक अच्छी चीज़ नहीं है कि लोग उन इसलिए मार देते हैं क्योंकि जिससे कि उसका हॉर्न मिल सके और उससे वो दवाई बना सके या ब्लैक मैजिक कर सके, जिसका कोई भी रेलेवेंस नहीं है। क्योंकि राइनो का या पेंगोलिन के जो हॉर्न्स या स्केल्स जो बनते हैं वो उसी प्रोटीन से बनते हैं, केराटिन से, जिससे कि ह्यूमन नेल्स या ह्यूमन हेयर्स बनते हैं। तो अब ये साइंटिफिकली भी प्रूव्ड है, लेकिन फिर भी लोग जो है वो इसी चीज़ में लग रहे हैं। Every translocated animal would be fitted with a GPS. सभी पे जीपीएस लगाया जाएगा, जिस भी एनिमल को ट्रांसलोकेट करेंगे रेडियो कॉलर लगेगा for monitoring their ranging patterns, foraging habits, demography and habitat use. तो कुछ चीज़ें ट्रैक करने के लिए, कुछ स्टडी करने के लिए कि उनके रेंजिंग पैटर्न्स क्या है, कहाँ कहाँ किस किस एरिया में वो जाते हैं, ट्रैवल करते हैं, फॉरेज करते हैं, यानी कि क्या क्या चीज़ को खाते हैं, फॉरेजिंग हैबिट्स क्या है उनकी, डेमोग्राफी किस तरह से वो उनकी डेमोग्राफी यानी कि उनकी एज ग्रुप्स के हिसाब से कौन कितना बूढ़ा है, कौन कितना जवान है, हैबिटेट यूज़ यानी कि जो उनका घर है, जो national park या wildlife Sanctuary जिसमें वो रह रहे हैं, उसको कितने बेहतरीन तरीके से वो इस्तेमाल कर रहे हैं, हैबिटेट का किस तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सब चीज़ें हम स्टडी करेंगे when we radio collar them और we have GPS tag them. फिर जो डेटा है वो शेयर किया जाएगा with the forest department which would be responsible for the safety of these introduced rhinos. अब wildlife institute of India के बारे में पढ़ लेते हैं। जो ये wildlife institute of India जो है ये एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूशन है, M O E F C C के अंदर आता है, यानी कि ministry of environment and forest and climate change के अंदर आता है। 1982 में स्टैब्लिश हुआ था, देहरादून uttarakhand में इसका हेडक्वार्टर है और ये ऑफर करता है training programs, academic courses, advisory wildlife research में। और सी टी आर के बारे में तो हम पढ़ रहे हैं कि नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में है। प्रोजेक्ट टाइगर यहाँ से लॉन्च हुआ था 73 में कॉर्बेट national park में। रामगंगा, सोन नदी, मंडल, पलेन, कौसी, ये सब रिवर्स हैं जो कॉर्बेट national park से फ्लो करती है। और अभी तक देखा जाए अगस्त 2019 तक देखें तो 50 टाइगर रिजर्व्स हैं। फिर uttarakhand गवर्नमेंट ने एक फॉर्म की है special tiger force for Corbett tiger reserve. एक स्पेशल टाइगर फोर्स का भी फॉर्मेशन हुआ है uttarakhand गवर्नमेंट के द्वारा। The project tiger was first launch in 1973 from the Dhikala zone, ये हमें पता ही है कॉर्बेट national park का। यहाँ से आपको ये भी पता चल जाता है कि जो प्रोजेक्ट टाइगर है वो जो सबसे पहले लॉन्च हुआ था 1973 में, वो कहाँ से लॉन्च हुआ था, तो वो ढिकाला जोन से लॉन्च हुआ था कॉर्बेट national park की, और उस टाइम पे इसका नाम hailey national park था। Together with Son Nadi wildlife sanctuary, Corbett national park forms Corbett tiger reserve spreading over 3 districts of Uttarakhand, Pauri, Nainital. और ये अल्मोड़ा नहीं है यहाँ पे, पौड़ी नैनीताल और नैनीताल भी नहीं है, थोड़ा सा यहाँ पे गड़बड़ हो गया है, ये पौड़ी, देहरादून और हरिद्वार होना चाहिए।
नहीं ये ठीक है, पौड़ी नैनीताल और अल्मोड़ा ही है। Sorry I am confused with Rajaji national park. Rajaji national park से मैंने कंफ्यूज कर दिया इसको, तो ये ठीक है, यहाँ पे ये सही लिखा हुआ है। Corbett tiger reserve is located in Ramnagar in Nainital district. Ramganga, Son Nadi, Mandal, Palain, Kosi are the major rivers, ये हमने पहले भी देख लिया है। The reserve situated factually along a valley between the minor Himalaya and the north Shivaliks, ये भी हम देख चुके हैं कि ऊपर तो लेसर हिमालयाज है, नीचे शिवालिक्स है, और ये सब हिमालयन बेल्ट शेप में यहाँ पे ये है। चलिए rest will continue in the next class. जो अबाउट स्पेशल टाइगर फोर्स है, यहाँ से भी छोटी सी कुछ थोड़ा बहुत और रह जाता है इसमें बताना आपको, तो वो हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू कर लेंगे। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और आपको इससे कुछ सीखने को मिला हो तो do like it and share it, और अगर आपने इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you for watching.